नमस्कार, आप देख रहे हैं Hum Log, मैं हूं नगमा। राम इस धरती पर सबसे ज्यादा पूजे जाने वाले भगवान हैं। वो भगवान भी हैं और मर्यादा पुरुषोत्तम भी। राम हिंदू समुदाय के लिए पूजनीय हैं, लेकिन राम सबके हैं। वो हमारी संस्कृति का हिस्सा रहे हैं। तुलसी के राम मर्यादा पुरुषोत्तम हैं, आदर्श पुत्र हैं। माँ के कहने पर जंगल चले जाते हैं। वो आदर्श भाई, आदर्श पति हैं। सीता के लिए रावण का वध करते हैं। वो राजा भी हैं, संत भी। जंगल गए तो चेहरे पर शिकन नहीं और सिंहासन संभाला तो अभिमान नहीं। जिस अयोध्या में 133 साल तक लोग यहाँ लड़ते रहे कि किसकी इबादत यहाँ होनी चाहिए, इसी अयोध्या में राम लौट रहे हैं। एक नई मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा यहाँ पे होगी। देश और उससे बाहर भी लोगों में इसे लेकर बेहद जोश है। प्राण प्रतिष्ठा का वक्त आ गया है। कुछ घंटे बाद वहां पे प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी, जिसके लिए अयोध्या जगमगा रही है, रोशनियों से सजी हुई है। अभूतपूर्व वहां पे तैयारियां हैं, सुरक्षा के कड़े इंतजाम हैं और तमाम तरह के लोग वहां पर पहुंचे हुए हैं। बहुत सारे लोगों को वहां जाने का निमंत्रण मिला है। इस वक्त सबसे पहले मेरे साथ जुड़ रही हैं एक बेहद खास मेहमान, मशहूर गायिका, भजन गायिका अनुराधा पौडवाल। अनुराधा जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। हमें पता है कि आप लखनऊ में हैं और आप अयोध्या जाने वाली हैं, आप वहां पर निमंत्रित, आमंत्रित हैं। तो सबसे पहले तो वो मौका आया है जिसका बहुत सालों से सैकड़ों हजारों लोगों को इंतजार रहा है और इसमें अब आप साक्षी होंगी इस दिन की, तो आपके भाव क्या हैं इस समय?
अ, कई सदियों से चली हुई अ, ये मतलब इसके लिए लड़ाई आज जाके मतलब ये फलीभूत हो रही है और ये एक बहुत बहुत ही बड़ा दिन है सभी संतों के लिए, सभी सनातियों के लिए और सभी राम भक्तों के लिए ये एक बहुत बड़ा दिन है।
जी, ऐसे मौके पर अगर आपको आप, आपके इतने सारे भजन हमने सुने और आपने अनेक अनेक भजन गाए हैं, लेकिन आपको अगर कोई राम भजन इस समय याद आ रहा हो या आपका जो प्रिय भजन हो तो हमें ज़रूर सुनाइए।
मुझे कोई सोहर वगैरह तो याद नहीं है, लेकिन राम लाला का जो बाल रूप में जो है वो ठुमक चलत रामचंद्र, ठुमक चलत रामचंद्र, बाजत पैजनिया, ठुमक चलत रामचंद्र।
जी, तो लोक शैली में राम जिसे आराध्य हैं, उनका बाल रूप भी बहुत पूजा गया है और तमाम जो भजन हैं वो उसी रामलला या जो बाल स्वरूप में राम हैं उनके लिए लिखे गए हैं। जैसा आप, आपने भी जिक्र किया सोहर का और जो आपने अभी भजन सुनाया, पर इसके अलावा अगर कोई और भजन आपको इस समय याद आ रहा हो तो मैं आपसे आग्रह करूंगी कि आप हमारे दर्शकों को ज़रूर कोई और अपनी पसंद का भजन सुनाएं।
बिल्कुल बिल्कुल है, बिल्कुल है। और बहुत खूबसूरत आयोजन भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत ढंग से किया है और बहुत इमोशनल है, पूरा भारत ही एक कड़ी में जुड़ गया है। तो सभी भारतवासियों को, सभी सनातनियों को और राम भक्तों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद और आभार प्रकट करती हूँ।
जी अनुराधा जी, आप हमें और अगर कोई भजन सुनाना चाहें तो और कोई संदेश देना चाहें लोगों को।
वस्तु अमोलिक दी मेरे सतगुरु, वस्तु अमोलिक दी मेरे सतगुरु, कृपा कर अपनायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। जन्म जन्म की पूंजी पाई, जग में सभी खोवायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। नमस्कार, जय श्री राम।
बहुत धन्यवाद आपका अनुराधा पौडवाल हमारे साथ जुड़ने के लिए। और इस समय लगातार हर जगह से लोगों की तैयारियां जो हैं उसकी तस्वीरें सामने आ रही हैं। हमारे साथ इस वक्त हिमांशु शर्मा हमारे सहयोगी जो हैं वो काशी से, बनारस से एक झलक दिखा रहे हैं। हिमांशु हमारे साथ जुड़े हुए हैं और देखते हैं कि काशी में भी लोगों पर, लोगों के सामने किस तरह का उत्साह है और क्या तैयारियां हैं। अब हर जगह कल के दिन देश के अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग तरह से लोगों ने तैयारियां की हैं। तो सबसे पहले चलते हैं काशी।
जय श्री राम का उद्घोष उद्घोष पूरे देश में गूंज रहा है। इस समय हम काशी विश्वनाथ मंदिर के सामने खड़े हैं। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर है और यहाँ पर उत्साही लोगों का हुजूम है। महादेव महादेव का नारा लग रहा है, महादेव का भी नारा लग रहा है, तो जय श्री राम का भी नारा लगा रहा है। आप देख चुके हैं इनके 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 माथे पर इन्होंने राम, श्री राम, कहीं किसी के माथे पर श्री राम लिखा है, किसी के ना माथे पर राम लिखा है। और ये पूरा जो है, ये माहौल जो है काशी विश्वनाथ मंदिर का, ये एक एक, एक पूरा है तो ये बाबा भोले की नगरी, लेकिन कहा जाता है कि बाबा के जो आराध्य हैं वो श्री राम हैं, भगवान शंकर के आराध्य श्री राम हैं और श्री राम जो हैं वो भगवान शंकर को अपना आराध्य मानते हैं। और ये आप देख रहे हैं इस तरह की, इस तरह से आप देख रहे हैं कि क्या कितना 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 उत्साह है लोगों पे। हम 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 आपसे पूछते हैं, आप कहाँ से आई हैं?
इलाहाबाद से।
क्या नाम है आपका?
बिंदो बैस।
आपको मालूम है कि राम जी का, रामलला का उद्घाटन वो भी हो रहा है, क्या उत्साह है आपके बारे में?
जी जी जी। बहुत ज्यादा, बहुत खुशी। मोदी जी बहुत अच्छा कर रहे हैं। जय श्री राम, जय जय श्री राम।
आप, आप कहाँ से आई हैं?
मिर्जापुर से सर।
तो यहाँ पे, तो यहाँ पे जो आपको क्या लग रहा है, क्या राम का भी धुन बज रहा है, महादेव का भी?
बिल्कुल राम जी की जय जयकार हो रही है पूरे देश में, पूरे उत्साह के साथ। जय
ये, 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 ये देखिए आप, आप
हम हम सब महाराष्ट्र से आए ले, हम उन्नीस सौ बयानवे में कार सेवक थे। हमारा एक ही मकसद था कि हमारा Ram Mandir अयोध्या में मिलना माँगता। बच्चा बच्चा काम का, जन्मभूमि काम का।
देखिए, ये उत्साह है इन लोगों में जो आए हैं महाराष्ट्र से, महादेव की नगरी में आए हैं, लेकिन इनके मन में जो उत्साह है वो श्री राम के प्रति भी है और यही पूरे देश का यही माहौल है। पुरुषोत्तम के साथ वाराणसी से हिमांशु शर्मा, NDTV India.
तो आपने देखी एक झलक काशी की, यहाँ पर उत्साह है लोगों में। और आज हम आपको कोशिश करें दिखाने की कि न सिर्फ अयोध्या में बल्कि जो बाकी धाम हैं जैसे काशी है या हरिद्वार है, वहाँ पर भी किस तरह से तैयारियाँ की जा रही हैं अलग-अलग मंदिरों में भी, और लोग क्या खास कर रहे हैं कल के दिन के लिए जब प्राण प्रतिष्ठा होगी अयोध्या में। इस समय हमारे साथ खास मेहमान जुड़ रहे हैं डॉक्टर विनोद चौधरी, जो संस्थापक हैं शाश्वत धाम नेपाल के, और राजराजेश्वर गुरुजी हैं जो धर्म गुरु हैं, लंदन में रहते हैं लेकिन खास यहाँ पे आए हुए हैं। राजराजेश्वर जी, आप इसके लिए आए हैं खास तौर पे प्राण प्रतिष्ठा के लिए। आपका अनुभव, आपने कब तय किया था कि आपको आना है, कहाँ हैं आप इस समय, किस तरह से आपकी यात्रा संभव हुई, कुछ बताएँ आज के दिन आपके क्या भाव हैं?
सबसे पहले तो जय श्री राम। और मैं इतना ही कहूंगा कि इंग्लैंड की धरती के ऊपर सिद्धाश्रम का संस्था का स्थापन मैंने पिछले तीस साल से किया हुआ है, मगर इस इंग्लैंड से लेकर के आज यहाँ अयोध्या मेरे जीवन में पहली बार आया हूँ। और मैं आया हूँ ये तो नहीं कह सकता हूँ, मगर भगवान श्री राम ने मुझे बुलाया है। और ये प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव में मेरा अनुभव आज का ये रहा, जैसे कि मैं पूज्य श्री राम भद्राचार्य जी की कथा में भी उपस्थित रहा। वहां विविध संत जैसे पूज्य स्वामी रामदेव जी से महाराज जी से लेकर के श्री श्री रविशंकर जी महाराज जी से लेकर हमारे अमेरिका के शिव योग के आचार्य ईशान जी भी साथ में उपस्थित। और मेरा अनुभव ये रहा कि पूज्य श्री राम की नगरी वास्तव में अलौकिक और अनौकिक है। इसलिए मैं कहता हूं कि राम वन गए इसलिए बन गए। और ये आज जो नजारा मैं खुद देख रहा हूं, आनंद की अनुभूति तो हो रही है, मगर यहाँ के लोगों के रग रग में भगवान श्री राम का नारा चल रहा है।
जी, तो कैसी अयोध्या की कल्पना थी आपकी? आपने कहा कि आप अयोध्या पहले कभी आए नहीं थे और इतने सालों से वहां पर एक इंतजार भी था, और अब जो अयोध्या आपने देखी है, या आप जब आए नहीं थे और इंग्लैंड में थे तो कुछ आपके मन में अयोध्या की कोई कल्पना भी होगी, और जब आपने अयोध्या नगरी देखी तो क्या आप महसूस किया आपने?
जी जी जी, मैं एक्चुअली गुजरात का अ, मेरा जन्म है और तीस साल से इंग्लैंड में हूँ, संस्था चला तो, मगर यहाँ अयोध्या की अपने आप में भावना मैंने टीवी पे देखता था, जब अपने आप में जो कार्य चल रहा था उस वक्त मैंने चित्र, फोटो, टीवी, मीडिया सब देखा, मगर आज जो मैंने देखा उसमें अद्वितीय आनंद। इस धरती पर पहले प- पैर रखा तो हमारे रामलला सरकार जी ने मुझे स्वागत किया और उससे एक अनुभव की बात ये हुई कि वास्तव में शरीर में कंपन सा हुआ कि भगवान राम की जन्मभूमि पे कोई भी आदमी आएगा, अगर नालायक भी आएगा तो लायक बन जाएगा। ये अनुभव।
हम्म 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 डॉक्टर विनोद चौधरी, संस्थापक शाश्वत धाम नेपाल, हमारे साथ जुड़े हैं। डॉक्टर विनोद चौधरी, ये उत्साह जो है न सिर्फ अयोध्या में और भारत के कोने कोने में है, बल्कि दूसरी जगहों पर भी हमने तो देखा तस्वीरें अमेरिका से, लंदन से, अलग अलग जगहों पर भी एक अजब सा जोश है। और इस समय आप हमें क्या बताएंगे, नेपाल में भी क्या कैसे देख रहे हैं ऐसे लोग, और आप लोगों ने कल के दिन के लिए क्या कोई कार्यक्रम भी है, क्या तैयारियां हैं वहां पे?
अभी एक चीज और भी बताऊंगा, सोलह तारीख को
मैं सबसे पहले तो प्रधानमंत्री
या मैं एक आपके पास वापस आऊंगी, आपके पास वापस आऊंगी राजेश्वर जी। डॉक्टर विनोद चौधरी से पूछ रही हूं मैं सवाल। जी डॉक्टर विनोद चौधरी।
जी सबसे पहले तो मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और उनकी संपूर्ण टीम, उसमें चंपत राय जी भी जुड़े हुए हैं जो कि शाश्वत धाम में खुद आए थे। वहाँ चंपत सब शाश्वत धाम हमने 2017 में शुरू किया था, एक सनातन धर्म के अनुयायी के हिसाब से। आज 50 लाख से ज्यादा लोग आ चुके हैं और नेपाल और अयोध्या तो कभी अलग हो ही नहीं सकता। हम माँ जानकी के देश से हैं, यहाँ से हम 16 नदियों का पानी लेके गए थे वहां पर विसर्जन के लिए, जब पानी, जब मंदिर बन रहा था खुद आए थे हम। और उसके बाद नेपाल से शालिग्राम गए। शालिग्राम के दो बड़े बड़े सबको याद होगा जो जो पत्थरों का आ, को वहां भेजा गया, तो इसलिए। और उसके बाद जनक माँ जनकपुर से, माँ जानकी की नगरी से काफी लोग वहां उपस्थित हैं। मेरे शाश्वत धाम को प्रतिनिधित्व करते हुए वरुण चौधरी मेरा बेटा है और वो भी वहाँ पर आमंत्रित है, वो भी वहाँ पर गया हुआ है। बहुत बड़ा उत्साह है और हम लोग एक सिंबॉलिक रूप में शाश्वत धाम में एक हम लोगों ने जब से वहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम शुरू हुआ, हम लोगों ने यहाँ पर वो कार्यक्रम शुरू किया और हम लोग भी उसी तरह से एक अपने शाश्वत धाम के प्रांगण में हम रामलला की हम प्रतिमा स्थापित कर रहे हैं और उसका सिंबॉलिक कल प्रति प्राण प्रतिष्ठा का काम यहाँ भी होके हम और भावनात्मक रूप से और भौतिक रूप से अयोध्या के इस इतने बड़े विशाल सारा जैसा कार्यक्रम जिसको सारा विश्व देख रहा है, सारे सनातन धर्मियों को, विश्व भर के सनातन धर्मियों को जोड़ने का एक बहुत बड़ा बीड़ा जो प्रधानमंत्री जी ने उठाया, उसका आज एक अंतिम अंतिम कल एक निष्कर्ष का दिन है, बहुत बड़ा दिन है ये। इसने अब हमारे जैसे सारे जो कि सनातन धर्म में अद्वितीय विश्वास करते हैं, उन सबको जोड़ने के लिए इतना बड़ा जो काम किया है, उसके लिए मैं हरदम शुक्रगुजार रहूँगा, हरदम उनको धन्यवाद कहना चाहता हूँ, सबको बधाई देना चाहता हूँ।
जी। हम्म। जी जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि नेपाल से जो संबंध रहे हैं वो तो आप, आपने माँ जानकी की बात की, वो सब जान रहे हैं कि कितना महत्व है। हमारे साथ आदेश अग्रवाल भी जुड़ गए हैं जो अध्यक्ष हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, और आप अयोध्या से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, आप आमंत्रित हैं इस कार्यक्रम में। आप सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं और वो जगह जहाँ पे 133 साल तक इस बात का झगड़ा चला और कोर्ट में मामला चला और उसके बाद आज ये दिन आया है इस लंबी लड़ाई के बाद कि वहाँ किसी किसकी पूजा किसकी इबादत होनी चाहिए। तो आदेश जी, इस मौके पर आज क्या आप कहेंगे?
ये मैं दूसरी बार अयोध्या आया हूँ। पहले मैं 2007 में आया था और आज जब हमने हवाई जहाज़ से दिल्ली से आए तो एक अलग खुशी, एक अलग माहौल, एक अलग एटमॉस्फेयर जो है यहाँ पर देखा। हर बच्चे के, बाहर से आने वालों का ही नहीं बल्कि आम यहाँ का लोकल जो नागरिक है वो एक बहुत ही उत्साहित है कि कल प्रधानमंत्री जो है इस प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे और ये प्रोग्राम सारा वर्ल्ड देखेगा।
तो आपने, आप कह रहे हैं कि आप दूसरी बार आए हैं अयोध्या, कैसी नजर आ रही है अब?
टोटल चेंज है, पहले कुछ नहीं था, आज हर जगह फूलों से सजी है, दीपक जल रहे हैं, आदमी के हर एक के चेहरे पे खुशी है जो पहले नहीं होती थी। पहले यहाँ का लोकल नागरिक खासकर हिंदू डरा हुआ रहता था।
अयोध्या में हमेशा से हिंदू या मुसलमान सब इकट्ठे रहे हैं इस Ram Mandir के आसपास, बल्कि हमने हमेशा देखा कि जो फूल चढ़ते, जो मालाएँ चढ़ती हैं वो वहाँ के मुसलमान फूल वाले बनाते हैं। तो बहुत आ, उसके इर्द गिर्द जो भी राजनीति रही हो, लेकिन आ, बहुत एक एकजुटता भी रही है इस वजह से। अयोध्या की एक खासियत रही है। आदेश जी।
जी जी।
हम्म? तो
ये और आज मैं आपको बताते हुए मुझे बड़ी खुशी है कि हमारे मुस्लिम जो सीनियर एडवोकेट हैं, उन्होंने मेरे को ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट की 22 तारीख को छुट्टी होनी चाहिए, तो उस पर एक मुस्लिम इलेक्टेड लीडर ने मेरे को रिक्वेस्ट करी और मैंने उसके में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को चिट्ठी लिखी कि 22 तारीख को सभी जजों को उनको कह देना चाहिए कि अगर कोई जज, कोई भी वकील या लिटिगेंट हाजिर नहीं है तो उनके खिलाफ कोई एडवर्स ऑर्डर ना हो। तो ये वाला एक नया, कई जगह हमारी कल कोर्ट्स जो है पंजाब हरियाणा में कोर्ट्स जो है बंद रहेंगी इसी कारण से, ताकि सारे देश में आदमी अपना पूजा पाठ कर सकें प्रधानमंत्री जी के साथ।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका आदेश जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। और बाकी हमारे साथ राजेश्वर जी जुड़े हुए थे। राजेश्वर जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे, बीच में मैंने रोका था, आप कुछ और भी जोड़ना चाहते हैं इसमें?
जी जी, मैं ये कहना चाहता हूं कि विदेश की धरती के ऊपर 16 तारीख को हमने ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर सनातन संस्था के माध्यम से हमने श्री Ram Mandir का उत्सव हमने वहां के अंग्रेजों के साथ भी मनाया। यानी कि मेरा कहने का भाव ये था, सनातनियों को तो पूर्ण रूप से उत्साह तो है ही, मगर विदेशियों को भी पूर्ण रूप से उत्साह है कि भगवान राम श्री पुनः अपने स्थान के ऊपर विराजमान हो रहे हैं।
जी जी बिल्कुल, तो खास दिन है ये। धन्यवाद आपका राजेश्वर जी और डॉक्टर विनोद चौधरी हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी जी जी, धन्यवाद।
एक ब्रेक लेंगे हम। Hum Log में इतने सारे लोगों में उत्साह है और इतने सारे लोग अयोध्या पहुंचे हैं, तमाम जाने माने लोग वहां पर आमंत्रित हैं। तो ब्रेक के बाद हमारे साथ जुड़ रहे हैं खास मेहमान सेलिब्रिटी शेफ संजीव कपूर। तो अयोध्या के नए अध्याय की शुरुआत है, हर कोई उत्साहित है इस मौके पर, बहुत सारे लोगों के लिए ये बहुत खास है। इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं मशहूर एक्टर, मशहूर अभिनेता कबीर बेदी। धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। मैंने आपका एक ट्वीट देखा जिसमें आपने ये लिखा है कि चार सौ छियानवे साल का ये सपना था हिंदुओं का जो पूरा हो रहा है, और ये पंद्रह सौ अट्ठाईस में जो मंदिर डिस्ट्रॉय किया गया वहाँ पर, इस मौके पे ये कितना ख़ास मौका है आपके लिए? आप जुड़े रहे हैं इससे और आपकी क्या कामना रही थी? इतने दिनों से ये लंबा मामला चला है।
जी, मैं स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री रहा हूँ सेंट स्टीफेंस कॉलेज में, और मुझे लगता है कि ये बहुत ही ऐतिहासिक वक्त है, बहुत ही ऐतिहासिक, अम, सेलिब्रेशन होना चाहिए, क्योंकि इतने सालों बाद जब एक सपना पूरा होता है तो उसके बारे में सबको खुशी होनी चाहिए। ये मंदिर बहुत कष्ट से बना है। सत्तर साल के आ, केस लड़ने के बाद हिंदुओं को मिला है। इसमें कोई गैर कानूनी बात नहीं है और ये बहुत बड़ा अवसर है, बहुत बड़ा उत्सव है और मैं समझता हूं कि सबको इस इसकी खुशी होनी चाहिए, क्योंकि ये अवसर बहुत कम मिलते हैं इतिहास में।
तो ऐतिहासिक है और इसके साक्षी हो रहे हैं आप वहाँ। आपने सोचा जाने का सोचा था अयोध्या, या आप कल का दिन कैसे जुड़ेंगे इस आप फंक्शन में?
मुझे अयोध्या नहीं बुलाया गया, लेकिन इसका इसकी मुझे कोई का कोई दुख नहीं है। मेरे घर के पास हरे कृष्णा का सबसे बड़ा मंदिर है, मुक्तेश्वर मंदिर भी है। आ, बहुत से लोग आएंगे, मैं भी उनके साथ मिलना जुलना चाहता हूं और इस दिन को सेलिब्रेट करना चाहता हूं, क्योंकि आ, मुझे लगता है कि हर देशवासी को इस बात की बहुत खुशी होनी चाहिए कि Ram Mandir फाइनली राम के जन्मभूमि में बनाया गया है बहुत खूबसूरती के साथ, और लाखों लोग उसकी प्राण प्रतिष्ठा के लिए आ रहे हैं। तो ये सबकी खुशी, सबके दिल में खुशी होनी चाहिए और हम सबको सेलिब्रेट करना चाहिए, क्योंकि क्योंकि ये बहुत ही ऐतिहासिक दिन है।
हम्म। जी, आपने कहा आप, आपको कोई मलाल नहीं, आप कल के दिन वहां नहीं होंगे, लेकिन आगे का इरादा है। अयोध्या बहुत बदली है, जो लोग पहले गए अयोध्या और देखा, क्योंकि सालों वहां पर कोर्ट केसेस चले और अयोध्या एक तरह से वहां पे कुछ भी नहीं रहा, लेकिन अब वो इतनी काया पलट एक तरफ से है, चाहे वो इकोनॉमी की बात करें, बिजनेस की बात करें, लोगों का आना जाना, तमाम चहल पहल उस शहर में जैसे लगता है कि एक बार जीवित हो उठा है। तो आगे की कोई आपकी ऐसी इच्छा है या आप जाना चाहेंगे अयोध्या?
इच्छा तो जरूर है कि मैं अयोध्या जाऊं और वहां जाके देखूं कि उन्होंने क्या सब बनाया है, साइड बाय साइड जैसे पंजाबी में कहते हैं अपना मत्था टेका and celebrate the whole event, क्योंकि हम टूरिज्म पे जाते हैं, जगह जगह जाते हैं और ये बहुत ही ऐसी जगह है जहां जाने का बहुत मन करता है और मुझे यकीन है कि अगले साल में जरूर जाऊंगा और साथ साथ प्राण प्रतिष्ठा यहाँ टेलीविजन पे देखूंगा और फिर यहाँ मंदिरों में जाऊंगा और सबके साथ इस इवेंट को सेलिब्रेट करूंगा।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी, शुक्रिया आपका, धन्यवाद बहुत बहुत हमारे साथ जुड़ने के लिए Kabir Bedi.
Thank you so much Naghma ji.
हमारे साथ खास मेहमान जुड़े हैं संजीव कपूर, सेलिब्रिटी शेफ। संजीव जी, आप वहां पे पहुंचे हैं, आप अयोध्या में हैं, आप आमंत्रित हैं, बॉम्बे से आप आए तो कैसा अनुभव रहा, क्या देखा आपने रास्ते में, और अपना अनुभव हमारे साथ आप साझा करें।
बिल्कुल, देखिए अयोध्या में पहुँचने का जो सफर है वो रामलला का नहीं, बहुत मैं कहूँगा कि पूरे भारतवासियों के लिए बड़ा मतलब कुछ तरह से कहना चाहिए कि हमारे लिए तो संघर्ष नहीं, हमारे लिए तो उल्लास का सफर रहा है। सो सिर्फ आज की बात साझा करता हूँ कि मुंबई एयरपोर्ट से जब चढ़े तो मुंबई एयरपोर्ट पे जो माहौल था, जो जिस तरह से पूरा लोग जिस भाव के साथ में फ्लाइट में बैठे यहाँ तक पहुँचे, यहाँ पे एयरपोर्ट में जिस तरह से हमारा पूरा स्वागत किया गया और उसके बाद में अभी हम कुछ देर पहले अभी सरयू के हम किनारे तट पे हम लोग पूरा सारा जो शो चल रहा था वो देख रहे थे और जो लोग हजारों की तादाद में यहाँ पर हैं, एक्चुअली मैं शायद वहाँ से रिकॉर्ड करता लेकिन वहाँ पे कोई कोई चांस नहीं था, तो मैंने एक यहाँ पर पास में जानकार हमारे यहाँ के महापौर हैं, उनके बिल्कुल पास में घर है, तो वहाँ से ताकि आवाज आ सके। लेकिन वहाँ पे खड़े होकर मुझे इस तरह से ऐसी जो एनर्जी, इतने लोग, मतलब Hum Log shows करते हैं तो काफी लोगों से बड़े-बड़े हमने ऐसे कार्यक्रम देखे हैं पूरे जीवन में, लेकिन इस तरह की जो एनर्जी है, ये जो भाव है, वो एक्सपीरियंस करना वो, वो यहाँ पे होना पड़ता है। मतलब मैंने क्रिकेट के वर्ल्ड कप भी देखे, राइट, उसमें बड़ी जबरदस्त एनर्जी होती है, लेकिन ये जो एनर्जी है ना, ये, ये कुछ अलग ही है। ये, ये एनर्जी जो है वो शब्दों में बयान करना तो बहुत मुश्किल है, इसको बिल्कुल एक्सपीरियंस करना, करना पड़ेगा। और मैं कहूँगा कि मैं बहुत अपने आप को खुशकिस्मत समझ रहा हूँ कि मुझे आमंत्रण मिला, निमंत्रण मिला और मैं और मेरी पत्नी यहाँ पर आए हैं और कुछ ही घंटों का इंतजार है। कल, कल सुबह दोपहर का जो कार्यक्रम है, बहुत उत्सुकता के साथ में उसका इंतजार किया जा रहा है। और तब तक पूरे अयोध्या में जो इस समय माहौल है, मैं बता रहा था क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश से हूँ, मेरठ में मैं कुछ साल रहा हूँ, मेरा ननिहाल वहाँ का है, तो वहाँ पे एक नौचंदी का मेला होता है। तो मेरा भाई से बात होती है, कहता है कैसा माहौल है? मैंने कहा अगर नौचंदी का मेला हजार से मल्टीप्लाई कर दिया जाए ना, तो वो माहौल है इस समय वहाँ पे, यहाँ पर।
जी बिल्कुल
तो ये, ये जो है, ये भाव बयान करना, ये तो संभाल लिया जाएगा भाव, और काफी अरसे तक इसका मजा लिया जाएगा।
सही कहा आपने कि ऐतिहासिक है और आपने बहुत खूबसूरती से ये कहा कि नौचंदी का मेला जैसा होता है उसका हज़ार गुना कर दें और क्रिकेट वर्ल्ड कप पे जिस तरह का खुमार दिखता है उससे भी कहीं ज़्यादा यहाँ पे ये माहौल नज़र आ रहा है। आ, तो रहने की जगह मिल पाई? आपने कब तय किया था कि आप यहाँ पे आएंगे? सुन रहे हैं कि वहाँ इतनी भीड़ है कि आ, लोगों को रहने की जगह तक नहीं मिल पा रही है।
में कमरे नहीं मिल रहे थे, राइट? तो अयोध्या में है तो ध्यान हुए हैं, लेकिन हमें कुछ हफ्ते पहले क्योंकि निमंत्रण मिल गया था और मेरा बैकग्राउंड तो खैर होटल वाला है, तो ना सिर्फ मेरी अकोमोडेशन पर मैंने कुछ और दोस्तों की भी अकोमोडेशन करवाई है। और ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा लोगों ने फायदा उठाया कि अरे कुछ भी चार्ज कर लें, ऐसा नहीं है। बहुत रीजनेबल रेट पे मिले हैं, लेकिन जाहिर सी बात है जब इतने सारे लोग होंगे तो कुछ तंगियां तो होंगी। लेकिन काफी नए अपने होटल्स बना रहे हैं। मेरे कल मेरे प्रिय मित्र हैं पुनीत चटवाल, ताज होटल के एमडी सीईओ, उनसे बात हो रही थी, कहते हैं दो हमने साइन कर ली और भी बात चल रही है। यहाँ के पैलेस की ओबरॉय ग्रुप की बात चल रही है, पार्क इन रेडिसन ने ऑलरेडी यहाँ पर खोल दिया है, दूसरे यहाँ के लोकल काफी होटल्स हैं। मैं यहाँ पे जहाँ बैठा हुआ हूँ, ये यहाँ का महापौर का उनका अपना पुराना घर है जिसको एक होम स्टे में कन्वर्ट किया गया है। पांच कमरे हैं और बहुत बढ़िया सुंदर तरीके से इसको रखा गया है। तो ऐसे बहुत सारे लोगों ने इंतजाम किए हुए हैं। कमर्शियल भी है, लोग अपने घर खोल भी रहे हैं, सब लोग व्यवसाय नहीं कर रहे हैं, लोग घरों में ठहरा भी रहे हैं। तो बहुत बहुत अच्छी बहुत अच्छी फीलिंग है कि ऐसा नहीं है कि सब लगे हुए हैं कि अरे चलो इसको इसको बहुत बहुत कमा लिया जाए, ऐसा नहीं है, बहुत पॉजिटिव फीलिंग है।
जी, आपने बताया कि होम स्टेज भी खुले हैं और लोगों ने अपने घर खोल दिए हैं रहने के लिए, इतने ज़्यादा यहाँ पे लोग पहुंचे हैं। तो कल के लिए कोई ख़ास तैयारी आपकी भी, आप शेफ़ हैं और आप खाने से जुड़े हैं, सेलिब्रिटी शेफ़ हैं, तो क्या ख़ास आपने कल के लिए कुछ तैयार भी किया है, बताएंगे आप लोगों को? और अनुपम खेर से कुछ समय पहले हमारे चैनल में हमने बात की थी तो बताया था उन्होंने कि उनकी ख़ास वेशभूषा जो पहन के आ रहे हैं, तो उसकी भी कुछ ख़ास आपने भी तैयारी की है क्या?
नहीं, बिल्कुल। देखिए, सबसे पहले तो जो प्रसाद, क्योंकि मेरा खाने से मैं जुड़ा हुआ हूँ, तो हमने एक बहुत बड़ा सा लड्डू, सात किलो का एक लड्डू प्रसाद के रूप में बनाया और उसकी हमने रेसिपी सब लोगों के साथ में शेयर की है। जिस तरह से हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि पांच पांच दिए अपने घर में जलाए, हम कह रहे हैं कि पांच पांच लड्डू जो हैं हमने रेसिपी आपको दी, आप अपने घर में बनाएं और खुद भी खाएं और उन लोगों को भी खिलाएं जिनको शायद वो लड्डू वैसे ना मिल पाए, ऐसे लोग जो नहीं अफोर्ड कर सकते उनके साथ भी शेयर करें, वो प्रसाद शेयर करें। पहनने की जहां तक बात है तो निश्चित बात है कि जिस तरह से दिवाली के मेले पे आप नए कपड़े सिलवाते हैं, दिवाली का फेस्टिवल जब होता है तो बिल्कुल इसके लिए भी नए कपड़े सिलवाए गए हैं, रंग सोचे गए हैं और पूरा उस हिसाब से किया गया है। अब सारी चीजें तो रात भर पहले नहीं, वो ऐसे जब शादी से पहले आप सारी अपने जो चीजें हैं वो शेयर नहीं करते हैं, थोड़ा तो सस्पेंस भी रहना चाहिए।
धन्यवाद आपका और उम्मीद करते हैं आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा कल का दिन। धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपने खास लड्डू की रेसिपी शेयर की है, पांच किस्म के लड्डू की रेसिपी और प्रसाद के लिए लड्डू भी बनाया है। धन्यवाद आपका संजीव कपूर हमारे साथ जुड़ने के लिए। एक ब्रेक ले रहे हैं इस समय हम, Hum Log में और उसके बाद हम अलग अलग जगहों से अलग अलग लोगों की प्रतिक्रिया आप तक ला रहे हैं। तो आगे हमारे साथ जुड़ेंगे काशी विश्वनाथ मंदिर न्याय न्यास के अध्यक्ष नागेंद्र जी, एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं Hum Log और इस समय हमारे साथ जुड़ गए हैं काशी से काशी विश्वनाथ मंदिर न्यास के अध्यक्ष नागेंद्र पांडे जी, प्रोफेसर नागेंद्र पांडे। नागेंद्र जी, आज का दिन ऐतिहासिक है, बहुत लोग इस बात को बता रहे हैं कि बहुत खास है, याद रखा जाएगा। कैसे संभव हो पाया ये आज का ऐतिहासिक दिन, आप याद करना चाहेंगे इसे?
यह संभव सचमुच में हुआ जो महापुरुष इसके पीछे इस सोच के, इस विचार के पूरे देश में थे। धीरे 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 एक वातावरण बना और उसमें मैं निश्चित रूप से स्वर्गीय श्रीमान अशोक सिंघल जी को सबसे बड़ा श्रेय देना चाहता हूँ कि उन्होंने जो पूरा जीवन इसी अभियान के लिए लगा दिया, उसी का यह परिणाम है कि यहाँ तक हम पहुँच पाए हैं।
जी, तो जब ये प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, एक इतिहास रचा जा रहा है, काशी विश्वनाथ मंदिर न्यास किस तरह की तैयारी कर रहा है और क्या आपके यहाँ का कार्यक्रम है कल?
नहीं, उस दिन <clears throat> उस दिन हम लोगों ने कार्यक्रम यह तय किया है कि प्रातःकाल सात बजे से नौ बजे तक चातुर्वेद परायण, यानी चारों वेदों का जो वैदिक विद्वान है वो इक्यावन की संख्या में आएंगे और उनके द्वारा वेद मंत्र का पाठ किया जाएगा। ये दो घंटे का कार्यक्रम होगा। उसके बाद भगवान राम को जो बहुत प्रिय हैं हमारे हनुमान जी, उनका स्मरण करने के लिए हम लोगों ने राम इसका सुंदरकांड, सुंदरकांड का सस्वर पाठ ये डेढ़ दो घंटे का रखा है। इसके बाद जो लाइव टेलीकास्ट होगा, जो वहाँ अयोध्या से प्रसारित किया जाएगा, उसको सभी भक्तों को, सभी लोगों को देखने के लिए दो तीन जगहों पर हम बड़ा-बड़ा वो टीवी स्क्रीन लगाएंगे और उसमें ताकि जो कहीं भी रहे, गेट पर भी हम लगाएंगे कि जाते हुए चलते हुए भी लोग जो हैं बड़े आराम से वहाँ के प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम को देख सकें। इसके बाद से हमने एक बहुत अच्छी व्यवस्था कर रखी है कि एक दिल्ली की नाट्य संस्था है, उन्होंने संपर्क किया है, उनको अनुमति दी गई, उनको सारी हम सुविधा देंगे। और राम के जीवन पर आधारित एक दो घंटे का उनका नाट्य प्रदर्शन होगा। यह चलेगा लगभग सात आठ बजे तक। तो पूरे दिन सुबह से शाम तक हम राममय वातावरण में उस कार्यक्रम को करेंगे। और जितने भी यहाँ मठ हैं, मंदिर हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, सब पर हम काशी विश्वनाथ धाम की ओर से उनको हम प्रोत्साहन देंगे, उनको हम सहायता भी देंगे और कोशिश करेंगे कि सभी मंदिरों में दीपदान हो। हमारे यहाँ भी पच्चीस हज़ार दीपक उस दिन जलाने की व्यवस्था की गई है और निश्चित रूप से कहीं से भी कोई देखेगा तो रोमांचित हो जाएगा कि आज शिव की नगरी बाबा विश्वनाथ का धाम वो राममय हो गया है। एक राम दरबार भी बहुत विशाल मात्रा में हम वहाँ पर लगाने वाले हैं। और सबसे एक अच्छी बात है कि तीन लाख लड्डुओं का भोग लगाकर भगवान श्री राम को हम भक्तजनों में वितरित करेंगे। यह उस दिन जो भी आवे, जो भी बाबा विश्वनाथ के दर्शन के लिए आवे, वो सब जो है भगवान राम का प्रसाद लेकर ही अपने घर जाए, इस तरह की व्यवस्था की गई है।
बहुत धन्यवाद आपका। बाबा विश्वनाथ की नगरी भी राममय हो गई है, आप बता रहे हैं प्रोफेसर नागेंद्र पांडे। धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। और आइए एक बार फिर से आपको ले चलते हैं अयोध्या, जहां हनुमान की पेड़ी में, हनुमान गढ़ी में मौजूद हैं हमारे सहयोगी रवीश रंजन शुक्ला।
रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने लिखा है कि हर से सब कपि सुनि प्रभु बानी, धन्य अवध जे राम बखानी। तो आज अवध पूरी तरीके से सजी हुई है। मैं इस वक्त भगवान राम के अनन्य भक्त हनुमान जी के मंदिर, जो प्रसिद्ध मंदिर है हनुमानगढ़ी, जिनको अयोध्या का कोतवाल बोला जाता है, इस हनुमानगढ़ी मंदिर के ठीक बाहर हूँ। आप देखिए पूरी मंदिर को सजाया गया है और जब भी राम जन्मभूमि या Ram Mandir में लोग दर्शन करने आते हैं तो हनुमानगढ़ी के दर्शन जरूर करते हैं। यही वजह है कि आज सुबह से लगातार जो है वो आम से लेकर खास श्रद्धालुओं का तांता हनुमानगढ़ी में लगा हुआ है। ये महाराज, ये
ये ठीक से उठाएगा, वजनदार है।
जरा। अरे अरे काफी कितना वजन है इसका?
वजन साठ के जी है, साठ के जी है, साठ के जी है वजन, वजन साठ के जी है।
साठ केजी। ये आप बजरंग जी के भक्त हैं।
हाँ, भक्त हैं, भक्त हैं बजरंग बली के। श्री राम प्रभु श्री राम का भक्त हैं हम।
क्या बात।
जय श्री राम, जय श्री राम,
ये देखे साठ किलो का जो है गदा लेकर यहाँ पर हनुमान जी के
जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
जो है वो दर्शन करने के लिए आए हुए हैं।